Welcome दोस्तों, CRIC FANTASY LEAGUE में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ढाका टी ट्वेंटी मैच जो खेला जाना है Prime Doleshwar Sporting Club vs Mohammedan Sporting Club के बीच। दोस्तों मैं 70 से 80% विनिंग गारंटी लूँगा, बट आपको वीडियो पूरा देखना होगा। आप एक काम करिए, जाके मेरे पिछले जितने ढाका टी ट्वेंटी के वीडियोस हैं उसको ध्यान से देखो, टीम मत देखो, टीम लास्ट मोमेंट मैं चेंजेस कर देता हूँ। टेलीग्राम नहीं है तो आपको नहीं दे पाता हूँ, अभी टाइम नहीं दे पा रहा हूँ दोस्तों, मैं टेलीग्राम स्टार्ट नहीं कर पाऊँगा अभी, बट जाके एक बार वीडियोस देखिए और एनालिसिस करिए। हंड्रेड परसेंट दोस्तों वही प्लेयर अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं जिनके बारे में बोला जा रहा है। दोस्तों बहुत ही तगड़ा prediction हो रहा है, बहुत ही अच्छा prediction जा रहा है, मुझे बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस मिला है इससे। बट आप लोग अगर ठीक कर रहे होंगे तब। बात करते हैं दोस्तों मैच की, तो मैच स्टार्ट होगा बांग्लादेश कायरा सिक्का प्रतिष्ठान नंबर फोर ग्राउंड सवार से। मैच स्टार्ट होगा सुबह साढ़े आठ ए एम पे, तो अभी बहुत सारा टाइमिंग है। फिर से मैं बोलूँगा वीडियो को पूरा देखना, बहुत सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिलेगी। बहुत मेहनत किया हूँ दोस्तों, सात से आठ घंटे मेहनत किया हूँ दोस्तों एक वीडियो को बनाने में। कोई इतना मेहनत नहीं करेगा दोस्तों, जिसका एक बार चल गया फिर चल गया। जाके एक बार मेरे पिछले जितने वीडियोस हैं आप ध्यान से सुनो और उसके मैच उसके बाद रिजल्ट देखो मैच का, प्लेयर्स परफॉर्मेंस देखो, तब आपको यकीन होगा कि हाँ भाई ने जो बोला है वही हुआ है। बात करते हैं दोस्तों PDSC Prime Doleshwar Sporting Club players के बारे में या प्लेइंग इलेवन के बारे में, इनकी प्लेइंग इलेवन क्या हो सकती है। उससे पहले आपको बता दें, ये जो बांग्लादेश कायरा सिक्का स्टेडियम है दोस्तों, यहाँ पे जो पिछला मैच खेला गया बीयू का, उसने 139 किया था फाइव विकेट के फाइव विकेट खो के। वहीं डी ओ एच एस डोहैस की बात करें दोस्तों तो 137 कर पाया तीन विकेट के नुकसान पे और पूरा का पूरा 20 ओवर खेल गए। 139 रन ये लोग चेज नहीं कर पाए। आपको एक शॉकिंग बात बताएं दोस्तों, इनके तीन टॉप ऑर्डर बैट्समैन ने 131 रन कर दिया था, फिर भी ये लोग चेज नहीं कर पाए थे। आ, बहुत ही ज़्यादा स्लो खेले थे। स्लो क्या खेले थे दोस्तों, उसमें बीयू की बॉलिंग बहुत ही अच्छी हुई थी और चेस करना मुझे ऐसा लगता है इस वेन्यू पे टिपिकल होगा। तो अगर दोस्तों यहाँ पे एक काम आप करना, अगर यहाँ पे दोस्तों मोहम्मडन स्पोर्टिंग क्लब की टीम सेकंड बैट करती है तो आप तो आप आंख बंद करना दोस्तों और इनके तीन से चार बॉलर के साथ आप हेड टू हेड में जाना। अगर आपको क्लीन स्वीप जाना है दोस्तों तो ये स्ट्रेटजी कर सकते हो। स्पेशली मोहम्मडन स्पोर्टिंग क्लब मुझे ऐसा लगता है अगर ये टीम फर्स्ट बैट करेगी तो हंड्रेड परसेंट विन कर जाएगी। वहीं Prime Doleshwar Sporting Club अगर सेकेंड बॉल करेगी दोस्तों तो ये टीम भी विन कर सकती है। इनके पास भी प्लेयर्स अच्छे हैं, बॉलर्स अच्छे हैं, दोनों टीमें बहुत ही अच्छी हैं दोस्तों। बट मुझे अभी भी लगता है कि Mohammedan as compare to Prime Doleshwar Sporting Club ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। बट मैच में फर्स्ट बैट सेकंड बैट बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो जो टीम सेकंड बॉल करे दोस्तों उसके एटलीस्ट आप दो से तीन बॉलर लेके जाना जो स्पेशली पावर प्ले में बॉलिंग कराएं, प्लस आपकी टीम में लेग स्पिनर अच्छा खासा होना चाहिए। आगे हम बात करेंगे इसके बारे में, लेकिन लेग स्पिनर आपके टीम में होना चाहिए। तो दोस्तों यहीं से हो जाती है स्टार्टिंग टीम बनने की और टीम बनाने की। तो ये सारी चीज़ें जब आप स्किप करते हो ना तभी आपका लॉस होता है, तभी आप लॉस कर जाते हो। बात करेंगे दोस्तों पीडीएससी के प्लेइंग इलेवन या प्लेयर परफॉर्मेंस की। पीडीएससी के प्लेइंग इलेवन दोस्तों यहाँ से कुछ इस तरीके से दिख सकती है। टॉप ऑर्डर बैट्समैन में इमरान उज्जमान, तौफीक खान, सैफ हसन, ये आपको दिख सकते हैं दोस्तों। यहाँ से आ, आप चाहो तो सैफ हसन को ट्राई कर सकते हो। आगे मैं इनके बारे में एक चौंकाने वाली बात बताने वाला हूँ दोस्तों, बट इनका सिलेक्शन परसेंटेज जितना ये रन किए हैं इतना ही इनका सिलेक्शन परसेंटेज है थर्टी सेवन। पिछले मैच में थर्टी सेवन करके आ रहे हैं दोस्तों, उससे पहले ट्वेंटी एट किए थे। इमरान उज्जमान की बात करें तो पिछले मैच में दस रन किए, उससे पहले वाले में चालीस किए थे। वहीं तौफीक खान की बात करें दोस्तों तो पंद्रह रन किए और उससे पहले वाले मैच में ये खेले नहीं थे। अब बात करते हैं दोस्तों मिडिल ऑर्डर बैट्समैन में इस टीम से खेल सकते हैं Fazal Mahmood, must pick option होने वाले हैं। स्पेशली पिछले मैच में थर्टी नाइन किए हैं, उससे पहले वाले में ओपन किए थे, चौदह रन पे आउट हो गए। दोस्तों इनका सबसे बड़ा प्रॉब्लम कहाँ पे है, यहाँ पे इनकी सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, मतलब कि इनका ओपनर जो ओपनिंग प्लेयर है वो फिक्स नहीं है। मुझे ऐसा लगता है ये फिर से किसी को ट्राई करेंगे, हो सकता है या तो उज्जमान को ये उज्जमान के साथ तौफीक खान को लाए फिर से, या तो तौफीक के प्लेस पे किसी दूसरे को लाए, हम आगे उसके बारे में बात करेंगे। मिडिल ऑर्डर ऑर्डर बैट्समैन में बात करें दोस्तों तो यहाँ से फजल महमूद एक अच्छे पिक हो सकते हैं। स्पेशली मुझे ऐसा लगता है ये जो स्टेडियम है दोस्तों यहाँ पे मिडिल ऑर्डर बैट्समैन काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकते हैं। सामिम पटवारी बॉलिंग भी कराते हैं, एक इंपॉर्टेंट पिक हो सकते हैं, पच्चीस तीस रन आराम से कर देगा ये बंदा, बंदे में दम है तो आप ट्राई कर सकते हो।
सॉरी फिनिशर की बात करें दोस्तों तो कैप्टन है एफ राजा, चार रन किए, नौ रन किए, बट इनका सिलेक्शन परसेंटेज बहुत हाई है। आप चाहो तो यहाँ पे एक रिस्क ले सकते हो, सैफ हसन को ट्राई कर सकते हो in place of F Raja, but ध्यान रखना कि एफ राजा जो है ये चार ओवर पक्का कराएगा, डेथ में बॉलिंग करा सकता है, तो थोड़ा सा रिस्क होगा, बट ये रिस्क लिया जा सकता है। क्यों लिया जा सकता है इसके बारे में हम आगे बात करेंगे। अब दोस्तों इस टीम का जो मुझे सबसे बड़ा जीएल का कप्तान लग रहा है वो है शरीफुल्लाह। ये दोस्तों मुझे जीएल का सबसे बड़ा कप्तान दोनों टीमों से लग रहा है। क्यों लग रहा है हम लोग आगे देखेंगे। इनके बॉलर्स की बात करें दोस्तों तो एफ राजा आप देख सकते हो 1.4 ओवर किए, 17 रन दिए, एक विकेट लिए। उससे पहले वाले मैच में चार ओवर किए थे, एक विकेट लिए। ये चार ओवर करा सकते हैं दोस्तों अगर इनकी पिटाई ना हुई तब। शरीफुल्लाह की बात करेंगे दोस्तों, चार ओवर किया, 21 रन दिया, दो विकेट लिया। उससे पहले वाले मैच में सिर्फ दो ओवर किया था, एक विकेट लिया। दोस्तों इसका इकोनॉमी बहुत अच्छा है, ये प्लेयर बहुत ही आउटस्टैंडिंग है, जैसे जड्डू खेलता है वैसे कुछ टाइप का है। शमीम हुसैन की बात करें दोस्तों तो चार ओवर सत्रह रन दो विकेट, काफ़ी अच्छे पिक बन सकते हैं। वहीं इनामुल हक की बात करें, हक जूनियर की बात करें दोस्तों तो तीन ओवर दस रन दो विकेट, और पिछले वाले मैच में चार ओवर किए थे, दो विकेट लिए थे। तो यहाँ से इमामुल हक जूनियर एक इंपॉर्टेंट पिक बन जाते हैं दोस्तों, आप इनको ट्राई करना। ये दोस्तों शमीम हुसैन शमीम पटवारी है, ये ओवर किया था पिछले मैच में चार ओवर सत्रह रन दो विकेट लिया था, एक ठीक ठाक पिक है। वहीं पे बात करें दोस्तों रेजाउर रहमान राजा की, तो चार ओवर ग्यारह रन एक विकेट लिया था, उससे पहले वाले मैच में चार ओवर करके दो विकेट लिया था। और बात करेंगे के इस्लाम राबी की, इनका सिलेक्शन ऑफ परसेंटेज बहुत ही कम है दोस्तों, आगे हम इसके बारे में बात करेंगे। दो ओवर किया, अट्ठाईस रन दिया, जीरो विकेट लिया था। उससे पहले वाले मैच में चार ओवर किया था, दो विकेट लिया था। तो यहाँ से जो बॉलिंग सेक्शन से इंपॉर्टेंट पिक बन जाते हैं रेजाउर रहमान और इनामुल हक जूनियर, ये दोनों इंपॉर्टेंट बन बन जाते हैं। शरीफुल्लाह बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्यों इंपॉर्टेंट है हम लोग आगे बात करेंगे। जीएल के इतने बड़े पिक हैं, क्यों हैं हम आगे बात करेंगे। अब बात करते हैं दोस्तों इस मैच में जो ये मैच खेल के आ रहे हैं ये लोग, इस मैच से आयूब, मोहम्मद आयूब को बाहर कर दिया गया। ओपन करता है, इक्कीस रन किया था, अगर खेलता है तब आप इसको जीएल में ट्राई कर सकते हो, या दोस्तों अगर ये विकेट कीपिंग सेक्शन से खेलता है तो आप इसके साथ जा सकते हो। पावर प्ले बॉलर्स की बात करें दोस्तों तो एफ राजा पावर प्ले में बॉलिंग कराते हुए आपको दिख जाएंगे। यहाँ से शरीफुल्लाह पावर प्ले में बॉलिंग कराएंगे, एस हुसैन आपको पावर प्ले में बॉलिंग कराएंगे। वहीं आर रहमान की बात करें तो ये आपको डेथ में बॉलिंग कराएंगे दोस्तों। के इस्लाम की बात करें तो डेथ में बॉलिंग कराएंगे। एफ राजा की बात करें तो डेथ में भी बॉलिंग कराएंगे। तो आप यहाँ से देख सकते हो दोस्तों यहाँ से आप देख सकते हो ये प्लेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट है, प्लस ये प्लेयर भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये डेथ में बॉलिंग कराएगा, पावर प्ले में बॉलिंग कराएगा। तो आप चाहो तो इसका एक, एक बार स्क्रीनशॉट ले लो, आपको अपनी टीम बनाने में बहुत ज़्यादा हेल्प होगी दोस्तों। अब इससे आसान दोस्तों मुझे नहीं लगता कि इससे आसान बनाया जा सकता है। दोस्तों बात करेंगे, यहाँ से आप एक बार स्क्रीनशॉट ले लो, PDSC का top order batsman, middle order batsman, finisher, bowlers, और यहाँ से जो प्लेयर बाहर हुआ था दोस्तों इस मैच से, पावर प्ले बॉल्स की बात कर लेते हैं। यहाँ से F Raja, Sharifullah, S Hossain bowling करेंगे। सिक्सटीन ट्वेंटी ओवर बॉल्स मतलब डेथ ओवर में जो बॉलिंग कराएगा, आर रहमान दो ओवर कंफर्म कराएंगे डेथ में दोस्तों, के इस्लाम भी दो ओवर करा सकते हैं डेथ में। वहीं एफ राजा की बात करें तो ये मैक्सिमम एक ओवर सोलहवां ओवर हो सकता है कराएं, नहीं तो ये पंद्रह ओवर के पहले ही अपना कोटा कंप्लीट कर सकते हैं। तो ये प्लेयर इंपॉर्टेंट है दोस्तों। अब एमएससी के प्लेइंग इलेवन की बात करें दोस्तों या प्लेयर स्टैट्स की बात करें तो यहाँ से जो इनके इंपॉर्टेंट पिक होने वाले स्पेशली टॉप ऑर्डर बैट्समैन से महमूदुल हसन पिछले मैच खेले दोस्तों तेईस रन किए, उससे पहले वाला मैच खेले नहीं थे। परवेज हुसैन इमोन की बात करें पचास रन किए दोस्तों, उससे पहले वाले मैच में उनतालीस रन किए थे। शमसुर रहमान की बात करें तैंतीस रन करके आ रहे हैं, उससे पहले वाले मैच में चौंतीस रन किए थे। यहाँ से मुझे ऐसा लगता है ये तीनों इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, मुझे ऐसा लगता है दोस्तों। अगर आप किसी को यहाँ पे ड्रॉप करना चाहो तो यहाँ से महमूदुल हसन को ड्रॉप कर सकते हो, यह ऑलराउंडर सेक्शन है। बट दोस्तों मुझे ऐसा लगता है ये बॉलिंग नहीं कराते हैं क्योंकि अभी तक ये विकेट नहीं लिए हैं। मिडिल ऑर्डर बैट्समैन की बात करें तो शकीब अल हसन मस्ट पिक आपकी टीम में होने चाहिए, टीम के कप्तान भी है। पिछले मैच में बीस रन कराए, उनतीस रन उससे पहले वाले मैच में। एस होम ये डिफरेंशियल पिक हो सकते हैं, स्पेशली आप इनको सिर्फ जीएल में ट्राई, ट्राई करना। दोस्तों बात करेंगे फिनिशर की, तो फिनिशिंग में इरफान सुकूर, अगर ये बंदा दोस्तों वेस्ट हो जाएगा, आप यहाँ से इरफान सुकूर के प्लेस पे यहाँ से आप ट्राई करना उज्जमान को ही, ये एक अच्छे पिक होने वाले हैं, उज्जमान के साथ ही आपको जाना चाहिए। तो यहाँ से बात करेंगे दोस्तों फिनिशिंग में इरफान, इरफान सुकूर कर सकते हैं, नदीप चौधरी कर सकते हैं, बट ये दोनों बहुत नीचे बैटिंग करने आएंगे, आप इनको इग्नोर कर सकते हो। बॉलर्स की बात करें यासिन अराफात, दोस्तों इस टीम का सबसे बड़ा जीएल का पिक मेरा ये होने वाला है। याद रखना शरीफुल्लाह दोनों टीमों से मेरा सबसे बड़ा जीएल का पिक है। उसके अलावा या यासिन अराफात इस टीम से मेरा सबसे बड़ा पिक होने वाला है एमएससी से, तो थोड़ा सा इसके बारे में आप ध्यान रखना। तस्कीन अहमद की बात करें मस्ट पिक ऑप्शन होने वाले हैं दोस्तों। अब दोस्तों तस्कीन अहमद पे आते हैं। पिछले मैच में ये तीन विकेट लेके आ रहा है, तीन ओवर तीन बॉल पंद्रह रन तीन विकेट। दोस्तों मैं सीधा सीधा बोला था अगर आप लोग रिस्क ले सकते हो तो तस्कीन अहमद को as a captain vice captain try कर सकते हो। तो यही सारी चीज़ें अलग बता बनाती हैं अगर आप prediction पूरा सुनते हो। अबू जयद, अबू जयद के बारे में मैं बोलूँगा स्पेशली। अबू जयद का सिलेक्शन परसेंटेज उस दिन दोस्तों नौ परसेंट सिर्फ था। मैं बोला था अबू जयद अगर चाहो तो अबू जयद को ट्राई कर सकते हो, तस्किन अहमद के साथ अब्बू जैद अगर जो लोग ट्राई किए होंगे दोस्तों एकदम से फाड़ दिए होंगे, तीन विकेट लेके ये भी आया था, सिलेक्शन परसेंटेज नौ परसेंट था। ये सारी चीज़ें मैं हेड टू हेड में बोला था दोस्तों, तो मुझे ऐसा लगता है आप लोग ट्राई किए होंगे बहुत सारे लोग। ये बात करें दोस्तों यहाँ से तस्किन अहमद की, तो तीन ओवर तीन बॉल पंद्रह रन तीन विकेट। वहीं पे इससे पहले वाले मैच में नहीं खेले खेले हैं दोस्तों, ये दो विकेट लिए हैं। और बात करें अबू जायद की तो चार ओवर तैंतीस रन तीन विकेट, उससे पहले वाले मैच में चार ओवर में एक रन एक विकेट लिया था। वहीं सक, शकीब अल हसन की बात करें तो चार ओवर सोलह रन दो विकेट, वहीं पे चार ओवर में दो विकेट लिया था उससे पहले वाले मैच में। एस होम की बात करें दोस्तों तो ये तीन ओवर चौदह रन एक विकेट लिए थे, बट इनके सामने जो टीम थी वो काफ़ी वीक थी। अभी जो टीम है दोस्तों वो मुझे एज़ कंपेयर टू जो इनके सामने पिछले वाले मैच में टीम थी उससे कंपेयर करें तो ये टीम काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। अब वो हिदार की बात करें दोस्तों तो ये मेरे सेकंड इस टीम के जीएल के पिक होने वाले हैं, specially as a captain vice captain आप इनको ट्राई कर सकते हो। तो यहाँ से जो जीएल के पिक बन रहे हैं Yasir Arafat, Abu Haider as a captain as a captain try किया जा सकता है। बात करें इस मैच से दोस्तों इनके जो प्लेयर्स बाहर हुए थे, जो अभी करंट मैच खेल के आ रही टीम, अभिषेक दास बाहर हुए थे, एक रन किए थे, आसिफ हसन बाहर हुए थे, एक विकेट लिया था तीन ओवर। अगर ये खेलता है तो आप इसको ट्राई कर सकते हो, देख सकते हो दोस्तों, ये प्लेयर अच्छा पिक बन सकता है। बात करें पावर प्ले की तो पावर प्ले में अराफात बॉलिंग कराएंगे, अहमद बॉलिंग कराएंगे, जायद बॉलिंग कराएंगे। अराफात, अहमद, अबू जायद ये तीनों पावर प्ले में बॉलिंग कराते हुए दिख जाएंगे। डेथ ओवर की बॉल बात करें दोस्तों तो डेथ ओवर में हैदर बॉलिंग कराएंगे, अहमद बॉलिंग कराएंगे। तो यहाँ से हिदार दोस्तों एक अच्छे पिक बन जाते हैं डेथ ओवर में। वहीं पे यहाँ से हैदर दोस्तों, हिदार और टी अहमद ये इंपॉर्टेंट पिक बन जाते हैं। तो एज ए कैप्टन अगर आपको रिस्क लेना है हेड टू हेड में स्पेशली फिर से टी अहमद के साथ जा सकते हो, ये प्लेयर बहुत ही पहाड़ू है। या दोस्तों थोड़ा सा आपको रिस्क लेना है तो मैं रिकमेंड करूंगा अबू जैद को फिर से एक बार आप ट्राई कर सकते हो, रिस्क ले सकते हो। बट सामने प्लेयर अच्छा है दोस्तों शकीब अल हसन, आप उसको इग्नोर मत करना। ये प्लेयर दो मैच खेला है, चार विकेट लिया है, तो ये बैटिंग से भी अच्छा कंट्रीब्यूट कर सकता है, प्लस बॉलिंग से भी आपको एक या दो विकेट ये मिनिमम लेके जाएगा दोस्तों। तो ये एक सेफ कॉल होने वाले हैं, तो आप इनको एज ए कैप्टन ट्राई करना। इन दोनों में से किसी को as a vice captain try कर सकते हो। अगर आपको थोड़ा सा डिफरेंशियल रहना है तो यहाँ से यासिर हरा अराफात, अबू हिदार और अबू जायद, तस्कीन अहमद, शकीब अल हसन, इन पांचों बॉलर को आप ट्राई कर सकते हो। ये पांच आप ट्राई करते हो तो ये आपके बीस ओवर हो जाते हैं दोस्तों। यहाँ से एस होम को इग्नोर कर दो। तो अगर आपको हेड टू हेड में जाना है, रिस्क लेना है, तो यहाँ से पांच को ट्राई कर सकते हो। बहुत बड़ा रिस्क होगा बट लिया जा सकता है। बात करेंगे दोस्तों अब जो चीज़ें आने वाली है आप उसका स्क्रीनशॉट लेते चलना, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। बात करें विकेट कीपिंग सेक्शन की, इरफान सुकूर, ये चीज़ें मैं क्यों लेके आया दोस्तों, आज मैं कहना चाहूँगा कि ये चीज़ें मैं इसलिए लेके आया कि जब आप प्लेयर्स के बारे में कोई नया प्लेयर ऐड होता है दोस्तों तो सीधा आप उसका सेक्शन देखो, विकेट कीपर है, बैट्समैन है या बॉलर है या ऑलराउंडर है। आप सीधा यहाँ पे आओ, wicket keeper section, batsman section, bowler section, allrounder section, तीनों में से जिस टीम जिस सेक्शन का हो डायरेक्ट देखो, स्टैट्स देखो, उसके बाद आप डिसाइड करो कि हाँ इसको जीएल में ट्राई कर सकते हैं, एज अ कैप्टन जा सकते हैं या एज अ प्लेयर जा सकते हैं। ये सारी चीज़ें आप कर सकते हो। इरफान सुकुल लेफ्टी बैटिंग करेंगे दोस्तों, इक्कीस मैचेस खेले हैं, इक्कीस का एवरेज है। अब दोस्तों यहाँ से बात करेंगे उज्जमान की, राइटी बैटिंग करेंगे, बट ये ओपन बैटिंग करने आ रहा है तो एक इंपॉर्टेंट पिक बन जाते हैं। अगर सुकुर ऊपर बैटिंग करता दोस्तों तो ये भी ट्राई किया जा सकता था। बैट्समैन की बात करें सैफ हसन दोस्तों, मैं इसके बारे में क्यों चिल्ला रहा हूं दोस्तों। सैफ हसन राइट ही बैटिंग करेंगे, पंद्रह मैचेस खेले हैं, चार सौ बत्तीस रन किए हैं, तीस का एवरेज, तीस का एवरेज दोस्तों टॉप ऑर्डर बैट्समैन है, बट ये एक रिस्क होगा मैं इतना कहूँगा, बट दोस्तों ये प्लेयर अच्छा है, आप ट्राई कर सकते हो स्पेशली हेड टू हेड में। फजल महमूद की बात करें दोस्तों तो फजल महमूद आप देख सकते हो इक्कीस का एवरेज है। अगर आपको रिस्क लेना है तो फजल महमूद को ड्रॉप कर सकते हो सैफ हसन के प्लेस पे। दोनों सेम कैटेगरी के बैट्समैन है दोस्तों, एक राइटी है एक लेफ्टी है, बट मुझे ऐसा लगता है यहाँ पे सैफ हसन एज कंपेयर फजल महमूद ज़्यादा बढ़िया पिक बन सकते हैं। समीम पटवारी की बात करें, लेफ्टी बैटिंग करेंगे दोस्तों, बॉलिंग का इनका स्टैट्स नहीं मिला इसलिए मैं नहीं लिखा हूं दोस्तों। वहीं पे तैंतीस का एवरेज है, शानदार पिक है दोस्तों, मिडिल ऑर्डर बैट्समैन बहुत ही अच्छा है, आपकी टीम में होना चाहिए। ड्रॉप करने का रिस्क लेना भी मत क्योंकि सामने इसको लेके आने वाले हैं। नदीप चौधरी मुझे नहीं लगता ये खेलेंगे। मार्शल अयूब, अयूब के बारे में आपको कहना चाहूँगा, अगर ये बंदा खेलता है ट्राई कर सकते हो, स्पेशली जीएल में। राइटी बैटिंग करेगा, लेग स्पिन बॉलिंग करा सकते हैं, कभी कभार कराते हैं। थर्टी मैचेस खेले हैं, उन्नीस का एवरेज है, चार विकेट लिए हैं, तो ऐसे प्लेयर को आप जीएल में ट्राई कर सकते हो। मोहम्मद परवेज़ हुसैन की बात करेंगे दोस्तों तो यहाँ से लेफ्टी बैटिंग करेंगे, बारह मैचेस खेले हैं, छब्बीस का एवरेज है, एक अच्छे पिक बन सकते हैं। शमसुर रहमान अस्सी मैचेस खेले हैं, पंद्रह सौ तेईस रन किए हैं, वहीं पच्चीस का एवरेज है। काफ़ी लोग इग्नोर इस प्लेयर को भी कर रहे हैं। तो यहाँ से जो दो प्लेयर बहुत ज़्यादा इग्नोर इग्नोर्ड हैं दोस्तों, एक तो सैफ हसन है, मैं मानता हूँ दोस्तों जीरो पे आउट हो जाए, कुछ भी आउट हो जाए, जो स्टैट्स है, जैसा प्लेयर खेला खेला है हमारे सामने है, अब आपको डिसाइड करना है कि आपको ट्राई करना है कि नहीं ट्राई करना है। शमसुर रहमान, इन दोनों को बहुत ज़्यादा इग्नोर कर रहे हैं लोग, बट दोस्तों यहाँ से मुझे दोनों अच्छे लग रहे हैं। हाँ, एज़ कंपेयर शमसुर रहमान, सैफ हसन एक बेहतरीन पिक है, आप चाहो तो ट्राई कर सकते हो। किसी एक प्लेयर पे रिस्क लेना है तो यहाँ से आप सैफ हसन के साथ जा सकते हो, ये रिस्क आप ले सकते हो। बात करेंगे दोस्तों यहाँ से नेक्स्ट अभिषेक दास, अभिषेक मित्रा, मुझे नहीं लगता ये खेलेंगे। अब्दुल माजिद खेलते हैं तो आप देख सकते हो। तौफीक खान की बात करें, राइटी बैटिंग करेंगे, लास्ट मैच खेले हैं दोस्तों, कुछ खास स्टेट्स इनका अभी तक नहीं मिला, ना तो लिस्ट ए में इनके बढ़िया स्टैट्स हैं दोस्तों, तो इसलिए मैं इनको इग्नोर करूंगा। हाँ, जीएल में आप इनको ट्राई कर सकते हो, एज अ प्लेयर आप इनके साथ जा सकते हो। ऑलराउंडर सेक्शन की बात करें दोस्तों तो यहाँ से शकीब अल हसन लेफ्टी बैटिंग करेंगे plus left handed leg spin bowling कराएंगे, तो एक इंपॉर्टेंट पिक बन जाते हैं, क्योंकि सामने राइटी भरे हैं दोस्तों, तो must have pick as a captain आपके शकीब अल हसन ही होने चाहिए, कुछ भी हो दोस्तों, but Shakib Al Hasan as a captain आपका होना चाहिए। एफ राजा, मैं इसको इग्नोर क्यों कर रहा हूं दोस्तों, एफ राजा टीम के कप्तान है, डेथ में बॉलिंग कराएंगे, पावर प्ले में बॉलिंग कराएंगे, तेरह मैचेस खेले हैं, छः विकेट लिया है, वहीं पे आठ का एवरेज है। अगर आपको सेफ जाना है तो इसको लेके जाना, अगर मेरे साथ रिस्क लेना है तभी इसको ड्रॉप करना। मैं रिस्क लेता हूँ, मैं सेफ ऑप्शन कौन सा है उसको भी आपको बता दिया हूँ। तैबुर रहमान की बात करें दोस्तों, थर्टीन मैचेस खेला है, वहीं पे बाईस का एवरेज है, चार विकेट लिया है। दोस्तों इससे पहले जो मैच था, अभी जो मैच हुआ, आ, क्या बोलते हैं उसका, तो दोस्तों अभी जो मैच हुआ B U versus D O H S का आज जो हुआ था उसके बारे में मैं बताया था, सीधा सीधा बताया था कि आप सेफ कप्तान वाइस कप्तान क्या कर सकते हो, कहाँ पे रिस्क ले, ले सकते हो। एक प्लेयर के बारे में मैं बोला था राहतुल फरदोस के बारे में दोस्तों, लगभग सेवेंटी प्लस फैंटेसी पॉइंट दिया है, हेड टू हेड में मैं बोला था, और जिस प्लेयर पे मैं रिस्क लेने को बोला था दोस्तों उसका सिलेक्शन ऑफ परसेंटेज आप यकीन कर लो नाइन्टी प्लस था, और टीम का वो लगभग थर्टी परसेंट लोगों का कैप्टन था। मैं बोला था आप इस प्लेयर को ड्रॉप कर देना और यहाँ से राहतुल फरदोस को लेके जा सकते हो, ये एक अच्छे पिक बन सकते हैं, और सेवेंटी प्लस पॉइंट दे दिया दोस्तों। तो दोस्तों ये होता है prediction, और मैं इसी पे काम कर रहा हूँ। अगर आप लोग ध्यान से सुनोगे तो आप लोगों का हंड्रेड परसेंट कहीं ना कहीं प्रॉफिट होने वाला है, बट आप लोगों को ध्यान देना होगा। हाँ, मैं मानता हूँ बहुत सारे प्लेयर आ जाते हैं जिसके वजह से कन्फ्यूजन हो जाती है, तो मैं कोशिश किया हूँ कि कम से कम एटलीस्ट आपको फोर्टीन या इलेवन से फिफ्टीन प्लेयर, इससे मैक्सिमम मैं आपको प्लेयर नहीं बताऊंगा जिसके साथ आपको जाना है। अपनी इलेवन चुनने के लिए मैं आपको फिफ्टीन प्लेयर्स दूंगा, आपको इसी में से अपने इलेवन डिसाइड करना है, और इसी फिफ्टीन में दोस्तों आपके परफॉर्मेंस भी आने वाले हैं, परफॉर्मर भी इसी फिफ्टीन में आपको दिख जाएंगे। बात करें ऑलराउंडर सेक्शन की, तो <clears throat> यहाँ से दोस्तों तैबुर रहमान बाईस का एवरेज है, चार विकेट है। यहाँ से एस ओम की बात करें दोस्तों तो राइट ही बैटिंग करते हैं, प्लस ऑफ स्पिन बॉलिंग कराएंगे, बानवे मैचेस खेले हैं, चौदह का एवरेज है, एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा है, प्लस आप देख सकते हो इनका परफॉर्मेंस। जैसे दोस्तों तेवतिया है उस टाइप के हैं। मैं हमेशा इनको कहता हूं कि तेवतिया हमारे यहाँ का, यहाँ का सुआ गाता होम दोनों सेम है दोस्तों, बट ये कभी कभार अच्छा कर जाते हैं दोस्तों ढाका टी ट्वेंटी में स्पेशली, तो जीएल में इनको ज़रूर ट्राई किया करो। ऐसे प्लेयर जीएल कभी ना कभी विन करवा ही देते हैं। आसिफ अहमद की बात करें दोस्तों, चौदह मैचेस खेले हैं, यहाँ पे ग्यारह के एवरेज है, चार विकेट लिए हैं। महमूदुल हसन की बात करेंगे दोस्तों <clears throat> यहाँ से आप देख सकते हो उनतीस मैचेस खेले हैं, पंद्रह का एवरेज है, जीरो विकेट है। ये ओपन करने आया था, मैं इसको अपनी टीम में नहीं ले जा रहा हूँ। हाँ आप ट्राई जरूर करना, इन जीएल जीएल में आप इस ऐसे प्लेयर को जरूर ट्राई किया करो। टॉकर खान की बात करेंगे दोस्तों, अगर ये बंदा खेलता है तो मैं इसके साथ जाने वाला हूँ, कुछ भी हो जाए। अगर ये बंदा स्टार्ट कर दिया तो आंख बंद करूँगा, इसको टीम में रखूँगा, क्योंकि सैंतीस का एवरेज है, पंद्रह टी ट्वेंटी मैचेस खेला है, पाँच सौ छब्बीस रन किया, अट्ठारह विकेट लिया है। मेरी टीम का हो सकता है जब वीसी हो, हो सकता है मैं इसके साथ as a player head to head में जाऊं तो ये प्लेयर मेरी टीम में दिखने वाला है। राइट ही बैटिंग करेगा, plus right handed medium fast bowling कराएंगे। शरीफ सरकार का स्टैट्स मिला नहीं। बॉलर्स बॉलिंग सेक्शन की बात करें दोस्तों तो यहाँ से जो इंपॉर्टेंट पिक होने वाले हैं specially Taskin Ahmed right arm fast bowling कराएंगे, चौरासी मैचेस खेले हैं, सत्तानवे विकेट लिए हैं। Abu Jayed right arm fast bowling कराएंगे, चौंसठ मैचेस खेले हैं, अड़सठ विकेट लिए हैं। अबू हिदार की बात करें, सड़सठ मैचेस खेले हैं, छप्पन विकेट लिए हैं, लेफ्ट हैंडेड फास्ट बॉलिंग कराएंगे। एक बात मैं आपको बता दूं, लेफ्ट हैंडेड फास्ट बॉलिंग मुझे हमेशा पसंद आती है। Left arm fast medium pacer दोस्तों, वो भी लेफ्ट हैंड फास्ट बॉलर है, ना कि मीडियम पेसर है दोस्तों। मेरी टीम में आपको ये दिखने वाले हैं, हो सकता है तीन मेंबर या चार मेंबर में दिख जाएं, मैं इनके साथ जाने वाला हूं, मैं इन पे रिस्क लेने वाला हूं। विकेट ले विकेट लेस जाएं, कुछ भी हो, बट मैं इस पे रिस्क लूंगा। बात करेंगे दोस्तों के इस्लाम इस्लाम राबी पे, इसका सिलेक्शन आप परसेंटेज बहुत आई है, right arm medium fast bowling कराएंगे, बट दोस्तों ट्राई किया जा सकता है, सेफ जाने के लिए आप जा सकते हो, बट हो सकता है मैं इनके प्लेस पे किसी बड़े रिस्क की तरफ चला जाऊं। मैं रिस्क लेता हूं दोस्तों, मैं ये नहीं बोलूंगा कि आप रिस्क के साथ ही जाओ, हाँ सेफ भी खेल के जीता जा सकता है, बट मुझे रिस्क लेने में मज़ा आता है, जब क्लीन स्वीप होता है तब मज़ा आता है। शरीफुल्लाह की बात करें, राइट हैंड बैट करेंगे दोस्तों, right arm off spin bowling कराएंगे, अट्ठारह मैचेस खेले हैं, एक सौ तेईस रन। अब इस प्लेयर पे मैं इतना फोकस क्यों कर रहा हूँ, अठारह मैचेस खेला है, सत्रह विकेट लिया है, वहीं पे सत्रह का एवरेज भी है। ये बैटिंग भी कर सकता है दोस्तों, अपनी टीम के लिए बैटिंग बैट से कंट्रीब्यूट कर सकता है, प्लस बॉलिंग से विकेट ले सकता है। तो ये एक अच्छे पिक बन सकते हैं, स्पेशली यहाँ से इनके प्लेस पे। एफ राजा के कंपेयर में मुझे ऐसा लगता है इनके प्लेस पे शरीफुल्ला एक अच्छे पिक बन सकते हैं, तो मैं हो सकता है एफ राजा के प्लेस पे यहाँ से शरीफुल्लाह के साथ ही जाऊँ। आसिफ हसन की बात करें, ग्यारह मैचेस खेले, छः विकेट लिए। और इमामुल हक जूनियर की बात करें, left arm leg spin bowling कराएंगे, सैंतालीस मैचेस छप्पन विकेट, एक इंपॉर्टेंट पिक होने वाले हैं। सैफिकल इस्लाम की बात करें, left arm medium fast fast bowling कराएंगे, खेलते हैं तो आप ट्राई कर सकते हो, आठ मैचेस में ग्यारह विकेट है। रेजारुर रहमान राजा की बात करें, छः मैचेस खेले हैं, सात विकेट लिए हैं। अब दोस्तों यहाँ से जो <clears throat> प्लेयर निकल के आता है एसिन अराफात, यंग प्लेयर है दोस्तों, Right arm medium fast bowling कराता है, पाँच लिस्ट ए मैचेस खेला है, तेरह विकेट लिया है। एक बहुत ही डिफरेंशियल डिफरेंशियल पिक बन सकते हैं स्पेशली जीएल के। दोस्तों मेरी आवाज़ इसलिए फंस रही कि लगभग वीडियो 25 मिनट का हो गया, वन शॉट वीडियो बनता है, बोलते बोलते थक जाता हूँ। अब्दुल रज्जाक की बात करें, आप देख सकते हो इनका कोई स्टैट्स नहीं मिला है। रुयल मियाँ की बात करें, आप इग्नोर कर सकते हो। उदिन खेलता है दोस्तों, तो इसको जरूर ट्राई करना एक टीम में। 18 के एवरेज है, 25 मैचेस में 25 विकेट लिया है, तो एक इंपॉर्टेंट पिक बन सकते हैं, स्पेशली उदिन अगर स्टार्ट करता है तब। अब दोस्तों जो सेक्शन आने वाला है उसका आप स्क्रीनशॉट लेके चलना रिक्वेस्ट है, क्योंकि वहीं से आपको अपने प्लेयर सेलेक्ट करने हैं। बात करेंगे दोस्तों टॉप प्लेयर्स की। पीडीएससी से जो टॉप पिक निकल के आ रही है, इमरान उज्जमान, सैफ हसन, फजल महमूद, शमीम पटवारी, शरीफुल्लाह, इमामुल हक जूनियर, रिजारुर रहमान, ये प्लेयर निकल के आए स्पेशली पीडीएससी से। आप इनका स्क्रीनशॉट ले लो, लास्ट में आपको डिसाइड करना है कि आप इन जो 14-15 प्लेयर हैं आपको किसके साथ जाना है। एमएससी की बात करें दोस्तों तो टॉप प्लेयर निकल के आए परवेज हुसैन इमोन, शमसूर रहमान, एस अल हसन, यासिन अराफात, तस्किन अहमद, अब्बू जायद, अबू हैदर। दोस्तों मैं आपको 100% कॉन्फिडेंस देता हूं कि इन 14 या 15 प्लेयर के अलावा कोई प्लेयर मुझे नहीं लगता कि उतना बढ़िया परफॉर्मेंस दे पाएगा जितना बढ़िया ये लोग देने वाले हैं। तो आपको इन्हीं में से डिसाइड करना है, जाके स्टैट्स देखो, जो बोला हूँ सुनो, उसके बाद अपनी टीम अपने तरीके से फॉर्म करो। अब बात करते हैं दोस्तों जीएल के पिक कप्तान वाइस कप्तान की, तो यहाँ से शमीम पटवारी बहुत बड़े पिक हैं जीएल के, शरीफुल्लाह फिर से यहाँ पे आपको दिख गए। वहीं पे महमूदुल हसन की बात करें, एक बहुत अच्छे पिक बन सकते हैं। इरफान सुकूर एक अच्छे पिक बन सकते हैं। यासिन अराफात खेलता है तो आप ट्राई कर सकते हो जीएल में as a captain. S home इनको भी ट्राई किया जा सकता है। यहाँ पे दोस्तों मैं एक प्लेयर को और, और ऐड करूंगा स्पेशली ऑलराउंडर सेक्शन से, यहाँ पे एफ राजा को मैं ऐड करूंगा जीएल में as a captain, vice captain आप इनको ट्राई कर सकते हो। या दोस्तों यहाँ पे, यहाँ पे आप चाहो तो यहाँ पे, सॉरी यहाँ पे दोस्तों तस्किन अहमद को एज ए कैप्टन ट्राई करो, इन सभी को एज अ वीसी करके अपनी जीएल टीम फॉर्म कर सकते हो। ये जो प्लेयर हैं दोस्तों 15-20 प्लेयर हैं, इन्हीं में से आपको जीएल की टीम बनानी है, इन्हीं में से आपको हेड टू हेड की टीम बनानी है। आप इसका एक बार स्क्रीनशॉट ले लो और बाकी चीज़ें यहाँ पे आपको बड़े आसानी से मिल जाएगी दोस्तों। बॉलर कौन से हैं, ऑलराउंडर क्या किए हैं और प्लस बैट्समैन क्या किए हैं, विकेट कीपर क्या किए हैं, उसके साथ साथ डेथ में बॉलिंग कौन कराएगा, पावर प्ले में बॉलिंग कौन कराएगा, इन इस समय बॉलर का परफॉर्मेंस कैसा रहा है जो दो मैचेस खेले हैं, प्लस मिडिल ऑर्डर बैट्समैन कौन से हैं, टॉप ऑर्डर बैट्समैन कौन से हैं, इनका पोजीशन क्या है, लेफ्टी है, राइटी है, राइट आर्म पेसर है, लेफ्ट आर्म पेसर है, ऑर्थोडॉक्स है या ऑफ स्पिनर है, ये सारी चीज़ें आपको बड़े आसानी से मिल जाएगी दोस्तों। और उसके साथ साथ टीम का परफॉर्मेंस भी आपको दिख जाएगा। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं Dream11 team preview की।
दोस्तों टीम देखा, दिखा, दिखाने से पहले एक बार मैं फिर से आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि जाके आप prediction सुन लो। अगर आपको वहां से प्रॉफिट नहीं दिखता है दोस्तों तो तब आप चैनल को अनसब्सक्राइब करके जा सकते हो या चैनल को डिसलाइक करके जा सकते हो, कुछ भी करके जा सकते हो। बट एक बार जो तरीका लेके आया हूँ दोस्तों उसको सुनो, उसको दोस्तों आप एक बार देखो, फिर आप डिसाइड करो कि उसको बनाने में कितना मेहनत लगा होगा। और उसके साथ साथ दोस्तों एक चीज़ आप बताएं कि वहाँ पे अभी भी क्या कमी है या कौन सी ऐसी चीज़ है जिसको ऐड किया जा सकता है। मेरा मानना है दोस्तों जितने सारे स्टैट्स होते हैं उतना ज़्यादा कन्फ्यूजन होता है, तो जितना कम स्टैट्स हो या जितने स्टैट्स में हमारा काम बन जाए दोस्तों वही हमारे लिए बहुत होना चाहिए। प्लेयर्स के करंट फॉर्म को प्लस प्लेयर्स के स्टैट्स को या प्लेयर्स के पोजीशन को यही वैल्यू देने, देना चाहिए दोस्तों। ये नहीं कि इस टीम के अगेंस्ट अच्छा खेला है, उस टीम के अगेंस्ट अच्छा खेला है। ये दोस्तों लोकल मैचेस हैं, यहाँ पे मुझे नहीं लगता कि इतना ज़्यादा ये, अ, दोस्तों हेड टू हेड काम आने वाला है। हाँ मैं मानता हूँ कि एक या दो प्लेयर के साथ ऐसा होता है, लेकिन जिस दिन मुझे देखेगा मैं वो चीज़ें भी ऐड कर दूंगा। उसके साथ साथ मैं फिर से बोलूँगा, जाके एक बार prediction देखो। अगर वहाँ पे आपको फालतू की चीज़ें लगती है या दोस्तों बहुत बुरा बुरी चीज़ें लगती हैं तब आप चैनल को अनसब्सक्राइब कर सकते हो, लाइक के जगह पे आप डिसलाइक कर सकते हो। मैं मानता हूँ बोलने में बहुत ज़्यादा आपको अजीब लगता होगा, मेरी आवाज़ अजीब लगती होगी, लगता होगा कि बहुत ज़्यादा चूतिया है या अनपढ़ टाइप का है। तो दोस्तों आप यकीन कर लो, आज छः से सात साल खेलते हुए हो गया है मुझे, जो मेरा एक्सपीरियंस है, मुझे जो लगता है कि हाँ यहाँ पे आपको प्रॉब्लम हो सकती है टीम बनाने में, बस वही चीज़ें मैं लाने की कोशिश में रहता हूँ। और आप यकीन कर लो मैं ऐसी ऐसी चीज़ें लाने वाला हूँ दोस्तों जिससे आपको खुद से टीम बनाना आ जाएगा, आप अपने तरीके से टीम बनाएंगे, हंड्रेड परसेंट आप यकीन रखो। मैं दोस्तों खुल के बोलता हूँ कि मैं नाइन्टी से एट्टी परसेंट प्लेयर के परफॉर्मेंस को मैच करा दूंगा। हंड्रेड परसेंट आप जाके एक बार मेरे पिछले prediction सुनिए, वहाँ पे जिस जिस प्लेयर के बारे में बोला हूँ दोस्तों वही लोग अच्छा परफॉर्म भी किए हैं। तो बात करते हैं दोस्तों टीम प्रीव्यू की। तो मेरी जो अभी के लिए टीम है ये बहुत ही फाड़ू टीम है, ये फाइनल नहीं है। आप देख सकते हो शकीब अल हसन कप्तान है, वाइस कप्तान तस्कीन अहमद है। हो सकता है मैं यहाँ से दोस्तों ड्रॉप कर दूं सैफ हसन को, यहाँ से मैं एक ऑलराउंडर, एक ऑलराउंडर के साथ और चला जाऊं जो सेफ हो। उसके साथ साथ दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो आप, मैं दो प्लेयर का, दो प्लेयर को ऐड किया हूँ जिसका सिलेक्शन ऑफ परसेंटेज बहुत कम है, बट दोस्तों सिलेक्शन ऑफ परसेंटेज मुझे बहुत ही ज़्यादा खुशी देता है।
जब बहुत अच्छा प्लेयर हो और उसका सिलेक्शन ऑफ परसेंटेज कम हो तो मुझे बहुत खुशी होती है कि चलो कम से कम लोग इनके बारे में इग्नोर तो कर रहे हैं। दोस्तों ये दोनों प्लेयर अच्छे हैं। अगर मुझे ड्रॉप करना हुआ यहाँ से इन दोनों में से किसी एक को, तो मैं यहाँ से हो सकता है शब्बीर रहमान को ड्रॉप कर दूँ, या दोस्तों या आपको रिस्क नहीं लेना है तो दोनों को ड्रॉप कर सकते हो। यहाँ पे एक ऑलराउंडर ऐड करो, यहाँ पे एक बॉलर ऐड कर सकते हो, ये सारी चीज़ें आप कर सकते हो। अब बात करते हैं दोस्तों बॉलिंग सेक्शन से। बॉलिंग सेक्शन से जो मैं रिस्क लिया हूँ आप देख सकते हो यहाँ से आर रहमान राजा मेरी टीम में है। यहाँ से ई हक जूनियर का सिलेक्शन ऑफ परसेंटेज 57% है। वहीं पे राजा की बात करें तो 21% सिलेक्शन ऑफ परसेंटेज है। क्यों है दोस्तों, मैं इसके साथ क्यों जा रहा हूँ, ये सारी चीज़ें हम prediction में बता चुके हैं, या prediction में आपको दिख जाएगा, जाके एक बार देख लो, आपको खुद से यकीन हो जाएगा हाँ दोनों में से किसके साथ जाना चाहिए। तो ये मैं मेरा सिलेक्शन है दोस्तों, आप चाहो तो यहाँ से राजा के साथ जा सकते हो, सॉरी ई हक जूनियर के साथ जा सकते हो, ये एक सेफ कॉल हो सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों ऑलराउंडर सेक्शन से। ए एफ राजा का सिलेक्शन ऑफ परसेंटेज 81% है। मैं मानता हूँ ये प्लेयर अच्छा कर सकता है, लेकिन एक बार आप prediction देखो, वहाँ पे समझ जाओगे कि हाँ इसका सिलेक्शन ऑफ परसेंटेज 81% है, परसेंटेज है, बट भाई क्यों नहीं जा रहा है इसके साथ, वहाँ पे आपको समझ में आएगा, जाके देख सकते हो। एम हसन का सिलेक्शन ऑफ परसेंटेज बासठ परसेंट है, सॉरी एम हसन का, लेकिन मैं इनके साथ भी नहीं जाऊंगा, स्पेशली ये बॉलिंग नहीं कराने वाले हैं। हाँ आपको जाना है जा सकते हो, आप देख सकते हो एक मैच में 56 फैंटेसी पॉइंट दिए हैं और सेकंड मैच में 32, तो एक अच्छे पिक बन सकते हैं। मैं ये नहीं बोलता हूँ ये खराब पिक है, बट मैं इनके साथ नहीं जा रहा हूँ। यहाँ पे जो मैं रिस्क ले लिया हूँ दोस्तों, आप देख सकते हो सैफ हसन का सिलेक्शन ऑफ परसेंटेज 27% है, बट मैं इसके साथ जाऊँगा। आप देख सकते हो शब्बीर रहमान का सिलेक्शन ऑफ, सॉरी शमसुर रहमान का सिलेक्शन ऑफ परसेंटेज 34% है, बट मेरी टीम में आपको दिख जाएंगे। हो सकता है यहाँ से मैं यहाँ से दोस्तों एक प्लेयर को ड्रॉप कर दूँ, एफ मोहम्मद को ड्रॉप कर दूँ, और मैं यहाँ से ट्राई कर लूँ यासीन अराफात अगर खेलते हुए दिखते हैं, या ई हक जूनियर, या दोस्तों यहाँ से मैं अपना रिस्क कवर करूँ, एफ राजा के साथ जाऊँ, ये मैं कर सकता हूँ। ये चीज़ें लास्ट में हो सकती है। कौन से प्लेयर सेफ हैं दोस्तों ये आपको डिसाइड करना है। मेरा काम है prediction करना। मुझे ऐसा लगता है मैं 100% अच्छा किया हूँ, बस अब आपको डिसाइड करना है कि किसके साथ जाना है या किस तरीके से आपको खेलना है। ये आपकी कॉल होगी, मेरी नहीं दोस्तों। ये आपकी कॉल होनी भी चाहिए क्योंकि पैसा आपको इन्वेस्ट करना है। तो दोस्तों मेरे अकॉर्डिंग ये रही मेरी फाइनल टीम, जो दो प्लेयर पे मैं रिस्क लिया हूँ, ये, ये और यहाँ से एस रहमान राजा, आर रहमान राजा, ये तीन प्लेयर पे रिस्क लिया हूँ। इनके कंपेयर में आप किसके साथ सेफ जा सकते हो, ये सारी चीज़ें हम prediction में बात किए हैं, जाके देखोगे समझ में आ जाएगा। वीडियो थोड़ा भी पसंद आया हो, भाई की मेहनत दिखी हो तो वीडियो को लाइक कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, या दोस्तों सपोर्ट करने के लिए बेल का आइकन भी प्रेस कर सकते हो। मिलते हैं दोस्तों जल्द अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and best of luck. Thank you दोस्तों।